दोस्तो इंसानों के शरीर में सबसे ज़्याद जरूरत होती है बिल्ड के लिए वो होती है प्रोटीन चाहे आपकी उमर 10 साल हो 20 साल हो आपके शरीर को प्रोटीन चाहिए होता है ताकि आप स्वस्त रहें तंदुस्त रहें और अगर आप जिम कर रहे हैं और अपने बॉडी बनाना चाहते हैं थोड़े मसल्स आज़ें आपके शरीर पे तो उसमें भी सब्चार रोल होता है जरूरी प्रोटीन का लेकिन प्रोटीन की जो सोर्सेज होते हैं लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए ऐसे 5 सब्सक्राइब कर लीजेगा आए वीडियो की तरफ आगे बढ़े हैं सोर्स नमबर वन दोस्तों इसका नाम है अंडा एक्स जियां दोस्तों अंडे की बात करें तो अंडे आपको जनरली 6-7 रुपे में एक पीस अंडे मिल जाते हैं दोस्तों एक पीस उस अंडे में आप आपको 6 ग्राम प्रोटीन मिल जाता है प्लस 75 कैलोरीज 5 ग्राम फ्रेट और आईरन विटामिन मिनरल जैसे बहुत ही जरूरे ऐसे आपको तत्यों मिलते हैं जो आपके शरीर मसल बिल्ड करने मदद करते हैं तो अगर आप दिन के दो अंडे भी खा लेते हैं तो आपको 12 ग ग्राम सोयबीन अपने मुठी में ले लेते हैं ना बस 30 ग्राम सोयबीन लीजे आपको 96 कैलेगरीज 5 ग्राम प्रोटीन 1 ग्राम फ्रेट और आईरन कैसियम जीसे देखनी को मिल जाती हैं सोयबीन के अंदर तो अगर आप बॉड़ी बनाना जाते हैं तो खाने में सोयबीन क सब्सक्राइब करें इससे आपको सस्ते में अच्छा प्रोटीन मिल जाएगा 10 रुप invari आपको अच्छा स्युद्वीन का प्रोटीन मिल जाता है आप उसको 2 दिन चला सकते हैं और आपको एक बहुत अच्या स्वोड़ीन का सस्ते मिल जाता है नंबर तीसरा यह चना से जाता है इंस्टियल न्यूट्रियन्स प्रोवाइड करती है चना तो अगर आपको मसल बीडिंग करनी है तो चना खना रोड़ सुपर सुरू कर दो नर्बेर पांच वह दल्या works in अधिस्टा से लिए कि और 20 रुप्र गडς से बहुत करेंगर करीवन अगर 100 ग्राम दलिया में ऐफको बारा ग्राम प्रोटीन मिल जाता है तिन्सू शू hakkनावन कैलरीज मिन्रिल ना कैल्सिय्म यह सारे तत्व दिये गए हैं जो कि आपके बॉडी को बिल्ड करने में मदद करेंगे दलिया और यह काफी चीफ है अगर हम एक दिन का एवरेज निकालते तो छहरप दलिया आप बनाईए दिन में और खाईए आपको वो सारी चीज मिल जाएगा जो आपको दिन भर में चाहिए 100 ग्राम दलिया दिन भर नहीं खा सकते हैं दिन में तीन चाहिए आपको बारा ग्राम प्रोटीन चैर पर मिलना है क्या चाहिए वापको नमबर पांच वाव सबसे आखरी यह है मूम की दाल जाए दोसो किराने वगेरा कहीं मिल जाता है 20 ग्राम मूम की दाल बनाएंगे अगर आप घर पे तो आपको और इवन 24 ग्राम यहां पर प्रोटीन मिल जाता है मूम की दाल उन लोग के लिए बहुत अच्छा है जो लोग मोटे होते हैं और उनको थोड़ा फैट घटाना होता है या फिर उन ज्यादा फैट फूट नहीं खालना जाते हैं थोड़ी मसल आजया वाड़ी पे चरबी नहीं चाहत है तो मूम की दाल बहुत चाहसकता है यह जब अपक्सायज करते हैं तो इसको प्रोटीन शेक के तौर पर पी सकते हैं इसे फाइवर है काप्स है जो कि आपके पेट की पाचन क्रिया को भी दुस्त करते हैं तो यह हैं वो 5 फूट्स जो की काफी सस्ते हैं और हाई इन प्र ये खीव विल्टुस को देख सब्सक्राइब करें हमारा चैनल है जालती निवो को मैं ने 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 ये ने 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 नेग्स वचिआन थाखने थाउल वाचिक्टारवर वाचीश्ट देखने के श्क्डाइब के वह बजिए ने ने डे डिटीक हैं कार उनने में ये